हेलो एवरिवन आज के स्क्लास में हम लोग एसेंडिंग ओर्डर और डिसेंडिंग ओर्डर के बारे में पढ़ेंगे फ्रेंड्स माल लेते हैं कि आपके चार क्लासमेट का हाइट इस तरह से है राजू 130 cm सीमा 128 cm गोपाल 129 cm सीता 124 cm ठीक है इस तरह से आपके चार क्लासमेट का हाइट है और इस हाइट को आप लोग सबसे छोटा से लेके सबसे बड़ा के करम में अगर सजाना चाहें तो किस तरह से सजाएंगे यानि किस तरह से अरेंज करेंगे तो सबसे छोटी जो है वो सीता है यानि सीता का हाइट 124 cm है तो ये सबसे पहले हो गया ठीक है फिर इससे भी बड़ा अगर देखें तो गोपाल का हाइट है 129 cm और सबसे ज्यादा जो हाइट है वो है राजू का 130 cm तो ये हम लोग सबसे चोटा से शुरू करते हुए यानि smallest से शुरू करके और greatest में खतम किये हैं अब इसी को अगर हम लोग सबसे ज्यादा है जिसका है वहां से शुरू करके और सबसे कम हाइट तक के करम में सजाएंगे यानि सबसे बड़ा यानि से शुरू करके smallest के order में सजाएंगे तो किस तरह से सजाएंगे तो सबसे पहले आएगा राजू का height 130 cm ठीक है उसके बाद गोपाल का height 129 cm उसके बाद सीमा का height 128 cm और फिर सीटा का height 124 cm ठीक है तो यह हमने सबसे बड़ा से शुरू करके और सबसे छोटा के करम में यानि greatest से शुरू करके smallest के order में सजा दिया है तो अब हम लोग definition जान लेते हैं कि ascending और descending कहते किसको हैं जैसा कि मैंने आपको यह example से समझाया है तो आप लोग समझ यह होंगे कि ascending order means arrangement from smallest to the greatest यानि ascending order जिसको हिंदी में आड़ो ही करम भी बोलते हैं उसका मतलब होता है सबसे छोटा से शुरू करके सबसे बड़ा के करम में अगर सजाते हैं तो उसको हम लोग आड़ो ही करम बोलते हैं ठेक है और descending order का मतलब है descending order means arrangement from greatest to the smallest descending order को हिंदी में हम लोग बोलते हैं औरो ही करम तो औरो ही करम क्या मतलब है सबसे बड़ा से शुरू करके हम लोग सबसे छोटा के रूप में करम में सजाते हैं तो यह हो गया descending order का definition I hope कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन दबा दें thanks for watching